Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम लोग यूपी पुलिस constable का जो एग्ज़ाम होगा उसके लिए जो है सामान्य जानकारी का प्रैक्टिस सेट कंप्लीट करेंगे, जिसके हम लोग 38 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ेंगे। और आप लोग कमेंट करके बताना इसमें से कितने क्वेश्चन आपको आ रहे थे। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। चलिए देखते हैं, अब यहाँ पे पहला क्वेश्चन दिया गया है, किस शहर को अभी तक राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में सम्मिलित नहीं किया गया है? जींद को, करनाल, अलीगढ़ या फिर मुजफ्फरनगर को। अब यहाँ पे पूछा गया आपसे कि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में कौन से शहर को सम्मिलित नहीं किया गया, तो इसका आंसर हो जाएगा अलीगढ़ को अभी तक राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में सम्मिलित नहीं किया गया है। उसके बाद देखते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन। अब आपसे दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, अल नीनो, अल नीनो इनमें से किस महासागर में विकसित होता है? तो अल अल नीनो जो होता है वो विकसित होता है प्रशांत महासागर में। कहाँ पे? प्रशांत महासागर में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने कभी भी भारत के उप प्रधानमंत्री के रूप में कार्यभार नहीं संभाला? मोरारजी देसाई, देवीलाल, लाल कृष्ण आडवाणी या फिर वीपी सिंह ने। अब यहाँ पे पूछा गया कि इनमें से कौन से जो हैं लोग जो उप प्रधानमंत्री कभी नहीं बने, तो वो थे वीपी सिंह। कौन थे? वीपी सिंह थे। उसके बाद अगला क्वेश्चन है फोर्थ नंबर क्वेश्चन, सामान्य संतुलन सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? सामान्य संतुलन सिद्धांत प्रतिपादित किया, प्रतिपादन किया था लियान वालरस ने। किसने? लियान वालरस ने। उसके बाद क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति के पद के लिए कौन शपथ दिलाता है? सभी को मालूम भी होगा, बहुत ज़्यादा बार क्वेश्चन पूछा गया है कि भारत के राष्ट्रपति पद के लिए शपथ दिलाता है भारत का जो मुख्य न्यायाधीश होता है, भारत का मुख्य न्यायाधीश। अब आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसने संप्रभुता के अद्वैत सिद्धांत दिए थे? संप्रभु-, संप्रभुता के अद्वैत सिद्धांत दिए गए थे ऑस्टिन के द्वारा। किसके द्वारा? ऑस्टिन के द्वारा दिए गए थे।
अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निम्नलिखित घटनाओं का उनके घटनाक्रमानुसार सही क्रम क्या है? तो यहाँ पे पूछा गया कि सबसे पहले घटना कौन हुई थी, फिर कौन हुई, फिर कौन हुई, मतलब इसमें से बताना है कि क्रम वाइज। तो सबसे पहले यहाँ पे जो घटित हुआ था वो हुआ था पूना समझौता हुआ था, और फिर उसके बाद भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था, फिर हुआ था शिमला सम्मेलन, और उसके बाद कैबिनेट मिशन। तो यहाँ पे जो सी वाला ऑप्शन है थर्ड, उसके बाद फर्स्ट, फिर सेकंड, फिर फोर्थ। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, वर्ष 1917 में महात्मा गांधी द्वारा चंपारण से कौन सा आंदोलन शुरू किया गया था? तो चंपारण से शुरू किया गया जो आंदोलन था वह था सत्याग्रह आंदोलन। कौन सा था? सत्याग्रह आंदोलन। और एक पॉइंट इसके बारे में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो 1917 में जो ये आंदोलन हुआ था तो वहाँ पे बिहार में मतलब किसने आमंत्रण दिया था, किसने बुलाया था महात्मा गांधी को? तो ये पॉइंट नोट कर लीजिए, बुलाया था राजकुमार शुक्ल ने। राजकुमार शुक्ल के कहने पर महात्मा गांधी जो है बिहार गए थे। तो ये भी आपको याद रखना है। उसके बाद क्वेश्चन है, भारत में हरित क्रांति की शुरुआत के दशक में हुई थी? तो भारत में हरित क्रांति की जो शुरुआत हुई थी वो हुई थी 1960 के दशक में, 1960 के दशक में। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर के गुर्दे इनमें से कौन सा कार्य करते हैं? मानव शरीर में जो गुर्दे होते हैं कौन सा कार्य करते हैं? तो यह कार्य करते हैं उत्सर्जन का। किसका करते हैं? उत्सर्जन का कार्य करते हैं। फिर उसके बाद क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, जब प्रकाश किसी किनारे या किसी दरार से गुजरती है तो की वजह से तिरछी हो जाती है? मतलब जब प्रकाश किसी किनारे या किसी दरार से गुजरती है तो किसकी वजह से तिरछी हो जाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा विवर्तन की वजह से। किसकी वजह से? विवर्तन की वजह से है। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, मरुस्थल में मारीचिका या मृग तृष्णा बनने का मुख्य कारण क्या है? तो मरुस्थल में मारीचिका या फिर मृग तृष्णा बनने का जो मुख्य कारण होता है वह होता है प्रकाश का अपवर्तन तथा पूर्ण आंतरिक प्रतिबिंब या फिर पूर्ण आंतरिक परिवर्तन। तो यहाँ पे डी वाला ऑप्शन बिल्कुल ही सही हो जाएगा।
अब अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, F O R T R A N का प्रयोग के लिए नहीं होता है, चित्र बनाने के लिए या फिर गणित संगणना के लिए। तो इसका आंसर हो जाएगा कि जो F O R T R A N है इसका प्रयोग ना तो चित्र बनाने के लिए होता है और ना ही गणित संगणना के लिए होता है। तो यहाँ पे सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि मतलब दोनों यहाँ पे क्या है, गलत दिए गए हैं। अब क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? टेलीविज़न का आविष्कार किया था जॉन बेयर्ड ने। किसने किया था? जॉन बेयर्ड ने किया था। उसके बाद क्वेश्चन है, वॉलीबॉल की एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो वॉलीबॉल की एक टीम में खिलाड़ियों की संख्या होती है छः। कितने होते हैं? छः खिलाड़ी होते हैं। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन है बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। इधर मंदिर दिए गए हैं और इधर मतलब जो मंदिर है कौन से भगवान से संबंधित है। तो यहाँ जैसे कि लिंगराज मंदिर जो है कहाँ पे है? उड़ीसा में है। और किससे संबंधित है? तो यह संबंधित है भगवान शिव से। किससे संबंधित है? भगवान शिव से संबंधित है। उसके बाद अगला है तिजारा मंदिर राजस्थान, यह किससे संबंधित है? यह संबंधित है भगवान महावीर से। उसके बाद अगला है वेंकटेश्वर मंदिर, ये कहाँ पे? तिरुपति में है। और यह किससे संबंधित है? तो यह संबंधित है भगवान विष्णु से। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो ऑप्शन है वह बी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, थर्ड, उसके बाद सेकंड का फर्स्ट और तीसरे का दूसरा वाला ऑप्शन। तो यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल ही सही दिया गया है। अब आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, वैश्विक पेंशन सूचकांक 2021 की 42 देशों की सूची में भारत का स्थान है। तो 2021 की जो 42 देशों की सूची है उसमें भारत का स्थान जो है वह हो जाएगा चालीसवां। कौन सा? चालीसवां। हालांकि अब 2021 का नहीं पूछा जाएगा, तो ये क्वेश्चन आपको क्या करते हैं, इसको हटा देते हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय आय समिति के अध्यक्ष थे? तो राष्ट्रीय आय समिति के जो अध्यक्ष थे उनका नाम था पीसी महालनोबिस। पीसी महालनोबिस। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया आपसे, मौलिक कर्तव्य भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में निहित है? मौलिक कर्तव्य भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में निहित है? तो इसका आंसर हो जाएगा जो 19 नंबर क्वेश्चन है, अनुच्छेद इक्यावन का ए, अनुच्छेद इक्यावन के ए में निहित है। और मौलिक कर्तव्य कहाँ से लिए गए थे? तो ये लिए गए थे रूस से। कहाँ से लिए गए थे? रूस से लिए गए थे।
उसके बाद क्वेश्चन यहाँ पे है, संयुक्त राष्ट्र के एक संगठन यूनेस्को द्वारा हाल ही में किस भारतीय धार्मिक उत्सव को मानवता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की प्रतिनिधि सूची में शामिल किया गया है? तो ये शामिल किया गया है दुर्गा पूजा को। किसको शामिल किया गया है? दुर्गा पूजा को। उसके बाद 21 नंबर क्वेश्चन है, मंत्रिमंडल ने राज्य में देश की अपनी तरह के पहले जीन बैंक कार्यक्रमों को मंजूरी दी। मतलब कौन से राज्य ने अपने मंत्रिमंडल में पहले जीन बैंक कार्यक्रम को मंजूरी दी दी थी? तो इसका आंसर हो जाएगा 21 नंबर का महाराष्ट्र ने, महाराष्ट्र ने। अब अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी का संबंध बिलियर्ड से है? बिलियर्ड्स से है। तो यहाँ पे जो 22 नंबर क्वेश्चन है तो इसका आंसर हो जाएगा पंकज आडवाणी का। किसका? पंकज आडवाणी का। उसके बाद क्वेश्चन है, भारत में प्रायद्वीपीय पठार का आकार होता है। तो भारत में जो प्रायद्वीपीय पठार है तो इसका आकार है त्रिकोणीय। कैसा है? त्रिकोणीय आकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, सांसद निधि की वर्तमान राशि कितनी है? तो सांसद निधि की जो वर्तमान राशि है तो वह है पाँच करोड़ रुपए। कितनी है? पाँच करोड़ रुपए है। उसके बाद क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, संसदीय प्रणाली के तहत राष्ट्रीय स्तर पर सरकार कौन चलाता है? तो संसदीय प्रणाली के तहत राष्ट्रीय स्तर पर सरकार कौन चलाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद। प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद। अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वप्रथम मेडिकल कॉलेज कहाँ खुला था? तो भारत में सर्वप्रथम जो मेडिकल कॉलेज की शुरुआत हुई थी वह हुई थी कोलकाता में। कहाँ पे? कोलकाता में। उसके बाद क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, भारत और पाकिस्तान को अलग करने वाली सीमा रेखा को किस रूप में जाना जाता है? भारत और पाकिस्तान के बीच जो सीमा रेखा उसको जानते हैं रेड क्लिफ रेखा के नाम से, रेड क्लिफ रेखा के नाम से। और जो मैकमोहन रेखा है यह भारत और चीन के बीच में स्थित है।
उसके बाद क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, फिनोल के उत्पादन में एक रासायनिक मध्यवर्ती के रूप में व्यापक रूप से उपयोग किए जाने वाले अल्काइल बेंजीन का नाम बताइए। तो इसका नाम है, जो ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा क्यूमीन। क्या नाम इसका? क्यूमीन नाम है। उसके बाद क्वेश्चन है, अधिवर्ष लीप ईयर का जनक इनमें से किसे माना जाता है? तो लीप ईयर का जनक माना जाता है जूलियस सीजर को, जूलियस सीजर को। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लेशियर एक्सप्रेस निम्नलिखित में से किस देश की प्रसिद्ध रेलगाड़ी है? तो ग्लेशियर एक्सप्रेस जो प्रसिद्ध रेलगाड़ी है यह है स्विट्जरलैंड की। कहाँ की? स्विट्जरलैंड की। उसके बाद क्वेश्चन है यहाँ पे, बिनसर का जंगल भारत के किस प्रदेश या फिर केंद्र शासित प्रदेश क्षेत्र में अवस्थित है? तो बिनसर के जंगल जो स्थित है यह स्थित है उत्तराखंड में। कहाँ पे? उत्तराखंड में। उसके बाद क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस वर्ष में सुभाष चंद्र बोस ने महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता कहा था? अब देखो, एक क्वेश्चन तो यही पूछा जाता है कि राष्ट्रपिता जो है महात्मा गांधी को किसने कहा था, तो इसका आंसर हो जाएगा सुभाष चंद्र बोस ने। और पूछ लिया गया इसमें से कि कब कहा गया था, तो इसका आंसर हो जाएगा 1944 में, 1944 में। उसके बाद क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मौर्य कला का सर्वोत्तम प्रतिमान कौन सा है? तो मौर्य कला का जो सर्वोत्तम प्रतिमान है वह है स्तंभ। क्या है? स्तंभ। उसके बाद क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, नेपाल के राष्ट्रगान के रचयिता कौन है? तो नेपाल के राष्ट्रगान के जो रचयिता है उनका नाम है पी के राय। क्या नाम उनका? पी के राय। उसके बाद क्वेश्चन आपसे पूछा गया थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है, राजनीतिक प्रजातंत्र का तात्पर्य उस जीवन विधा से है जो जीवन में सैद्धांतिक रूप से उदारता, समानता और भ्रातृत्व को स्वीकारती है। यह किसका कथन है? यह कथन है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का।
उसके बाद क्वेश्चन पूछा गया है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने पथ फ्री रास्ता फ्री योजना की शुरुआत की है? तो ये योजना शुरुआत जो की गई है पथ फ्री रास्ता फ्री, यह शुरू की गई है पश्चिम बंगाल के द्वारा, पश्चिम बंगाल के द्वारा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, पंचानबेवें ऑस्कर पुरस्कार समारोह में सर्वश्रेष्ठ शॉर्ट फिल्म डॉक्यूमेंट्री श्रेणी में भारतीय डॉक्यूमेंट्री ने ऑस्कर जीता, इसके निर्देशक कौन है? तो पंचानबेवें ऑस्कर पुरस्कार समारोह में जो सर्वश्रेष्ठ शॉर्ट फिल्म है डॉक्यूमेंट्री श्रेणी में, उसमें जो पुरस्कार जीता तो उसके जो यहाँ पे पूछा गया निर्देशक कौन है, तो इसके निर्देशक हैं कार्तिक गोंजाल्वेस। कौन है? कार्तिक गोंजाल्वेस। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, घूमर लोक नृत्य कहाँ का है? तो सभी को मालूम होगा घूमर लोक नृत्य जो है वह कहाँ का है? वह राजस्थान का लोक नृत्य है। कहाँ का? राजस्थान का।